रूत अध्याए एक से चार अध्याए एक एली मेलिक और उसके परिवार का मुआब को जाना एक जिन दिनों में न्याई लोग न्याई करते थे उन दिनों में देश में अकाल पढ़ा तब यहूदा के बैतल हम का एक पुरुष अपनी स्थ्री और दोनों पुत्रों को संग देकर मुआब के देश में परदेशी होकर रहने के लिए चला दो उस पुरुष का नाम एली मेलिक और उसकी पतनी का नाम नाउमी और उसके दो बेटों के नाम महलोन और किल्योन थे ये एपराती थे अर्थात यहूदा के बैतल हमके रहने वाले थे वे मुआब के देश म आकर वहां रहे तीन और नाओमी का पती एली मेलेक मर गया और नाओमी और उसके दोनों पुत्र रह गए चार और उन्होंने एक-एक मौबिन स्थ्री से विवाह कर लिया एक का नाम और पा और दूसरी का नाम रूट था फिर वे वहां कोई दस वर्ष रहे पांच जब महलोन और किल्यों दोनों मर गए तब नाओमी अपने दोनों पुत्रों और पती से रहत हो गई नाओमी और रूट का बैतल हम लोटना छे तब वह मौब के देश में यह सुनकर कि यहोवा ने अपनी प्रजा के लोगों की सुधी लेके उन्हें भूजन वस्तुदी है उस देश स अपनी दोनों बहों समेत लोट जाने को चली साथ अतह वह अपनी दोनों बहों समेत उस स्थान से जहां रहती थी निकली और उन्होंने यहुदा देश को लोट जाने का मार गलिया आठ तब नाओमी ने अपनी दोनों बहों से कहा तुम अपने अपने माय के लोट जाओ औ और जैसे तुमने उनसे जो मर गए हैं और मुझसे भी प्रीटी की है, वैसे ही यहोवा तुम्हारे उपर कृपा करे। नौ यहोवा ऐसा करे कि तुम फिर अपने अपने पती के घर में विश्राम पाओ। तब उसने उनको चूमा और वे चिल्ला चिल्ला कर रोने लगी, दस और उससे कहा, निश्चे हम तेरे संग तेरे लोगों के पास चलेंगी। ग्यारा नाओमी ने कहा, हे मेरी बेटियो, लौट जाओ, तुम क्यूं मेरे संग चलोगी। क्या मेरी कोख में और पुत्र हैं जो तुम्हारे पती हों। बारा हे मेरी बेटियो, लौट कर चली जाओ, क्योंकि मैं पती करने को बुड़ी हूं। और चाहे मैं कहती भी कि मुझे आशा है, और आज की रात मेरे पती होता भी, और मेरे पुत्र भी होते, तेरा तो भी क्या तुम उनके सयाने होने तक आशा लगाए ठहरी रहतीं। और उनके निमित पती करने से रुकी रहतीं। हे मेरी बेटियों, ऐसा ना हो, क्योंकि मेरा दू, ख तुम्हारे दू, ख से बहुत बढ़कर है, देखो, यहोवा का हाथ मेरे विरुद्ध उठा है। चौदा तब वेफिर से उठीं, और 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 पाने तो अपनी सास को चूमा, परंतु रुत उससे अलग ना हुई। क्योंकि जिधर तू जाए उधर मैं भी जाऊंगी, जहां तू टिके वहां मैं भी टिकूंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे, और तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा, सत्रा जहां तू मरेगी वहां मैं भी म्रूनगी, और वहीं मुझे मिट्टी दी जाएगी। यदी मृत्यू छोड़ और किसी कारण में तुझ से अलग हो तो यहोवा मुझसे वैसा ही वरन उससे भी अधिक करे। 18 जब उसने यह देखा कि वह मेरे संग चलने को स्थिर है तब उसने उससे और कुछ न कहा। 19 अतावे दोनों चल निकली और बैतलहम पहुँची। 21 मैं भरी पूरी चली गई थी परन्तु यहोवा ने मुझे चूची करके लोटाया है। इसलिए जब कि यहोवा ही ने मेरे विरुद्ध साक्षी दी और सर्वर्शक्तिमान ने मुझे दू ख़दिया है फिर तुम मुझे क्यूं नावमी कहती हो। 22 इस प्रकार नावमी अपनी मुवाबिन बहु रूत के साथ लोटी जो मुवाब देश से आई थी। वे जो कटने के समय के आरंब में बैतल हम पहुँची। अध्याए दो, रूत बोर्स के खेतों में एक नावमी के पती एली मेलेक के कुल में उसका एक बड़ा धनी कुटुम भी था जिसका नाम बोर्स था। दो मुवाबिन रूत ने नावमी से कहा मुझे किसी खेत में जाने दे कि जो मुझ पर अनुग्रह की दृष्टी करे उसके पीछे पीछे मैं सिला बीनती जाऊं। उसने कहा चली जा बेटी। तीन इसलिए वह जाकर एक खेत में लवने वालों के पीछे बीनने लगी और जिस खेत में वह संयोग से गई थी वहली मेलेक के कुटुम भी बोर्स का था। चार और बोर्स बैतल हम से आकर लवने वालों से कहने लगा यहोवा तुम्हारे संग रहे और वे उससे बोले यहोवा तुझे आशीश दे। पांच तब बोर्स ने अपने उस सेवक से जो लवने वालों के उपर ठहराया गया था पूछा वह किसकी कन्या है। छे जो सेवक लवने वालों के उपर ठहराया गया था उसने उत्तर दिया। वह मौबिन कन्या है जो नाउमी के संग मौब देश से लोट आई है। साथ उसने कहा था मुझे लवने वालों के पीछे पीछे पूलों के बीच बीनने और बाले बटोर ने दे। तो वह आई और भोर से अब तक यहीं है केवल थोड़ी देर तक घर में रही थी। आठ तब बोर्स ने रूट से कहा है मेरी बेटी क्या तू सुनती है। किसी दूसरे के खेत में बीनने को न जाना, मेरी ही दासियों के संग यहीं रहना। नौ जिस खेत को वे लवती हों उसी पर तेरा ध्यान बंधा रहे और उनहीं के पीछे पीछे चला करना। क्या मैंने जवानों को आग्या नहीं दी कि वे तुझे तंग न करें। और जब जब तुझे प्यास लगे तब तब तू बर्तनों के पास जाकर पानी पीना जिसे जवान लोग भरते हैं। दस तब वह भूमी तक जुक कर मुह के बलगेरी और उससे कहने लगी क्या कारण है कि तूने मुझ पर देशन पर अनुग्रह की दृष्टी करके मेरी सुधीली है। तुझे पूरा बदला दे। तेरा उसने कहा है मेरे प्रभु तेरे अनुग्रह की दृष्टी मुझ पर बनी रहे। क्योंकि अध्यपी मैं तेरी दासियों में से किसी के भी बराबर नहीं हूँ। तो भी तुने अपनी दासी के मन में पैठने वाली बातें कहकर मुझे श पंद्रा जब वह बीनने को उठी तब बोज ने अपने जवानों को आग्या दी उसको पूलों के बीच बीच में भी बीनने दो और दोश मत लगाओ। सोला वरन मुठी भर जाने पर कुछ-कुछ निकाल कर गिरा भी दिया करो और उसके बीनने के लिए छोड़ दो और उसे घुर को मत। सत्रा हता वह सांच तक खेत में बीनती रही तब जो कुछ बीना था उसे फटका और वह कोई अपा भर जो निकला। 18 तब वह उसे उठा कर नगर में गई और उसकी सास ने उसका बीना हुआ देखा और जो कुछ उसने त्रिप्थ होकर बचाया था उसको उसने निकाल कर अपनी सास को दिया। 19 उसकी सास ने उससे पूछा आज तु कहा बीनती और कहा काम करती थी। धन्य वह हो जिसने तेरी सुधिली है। तब उसने अपनी सास को बता दिया कि मैंने किस के पास काम किया और कहा जिस पुरुष के पास मैंने आज काम किया उसका नाम बोज है। बीस नाओमी ने अपनी बहु से कहा वह यहोवा की ओर से आशीश पाए क्योंकि उसने न तो जीवित पर से और न मरे हुँँ पर से अपनी करुना हटाए फिर नाओमी ने उससे कहा वह पुरुष तो हमारा एक कुटुम भी है वरन उन में से है जिनको हमारी भूमी छुडाने का अधिकार है 21 तब रूट मुअबिन बोली उसने मुझ से यह भी कहा जब तक मेरे सेवक मेरी सारी कटनी पूरी न कर चुके तब तक उनहीं के संग संग लगी रह 22 नाउमी ने अपनी बहु रूट से कहा मेरी बेटी यह अच्छा भी है कि तू उसी की दासियों के साथ साथ जाया करे और वे तुझ से दूसरे के खेत में न मिलें 23 इसलिए रूट जो और गेहून दोनों की कटनी के अंत तक बीनने के लिए बोरस की दासियों के साथ साथ लगी रही और अपनी सास के यहां रहती थी अध्याए तीन नाओमी की रूट को सलाह एक उसकी सास नाओमी ने उससे कहा हे मेरी बेटी क्या मैं तेरे लिए ठावा न ढूंडू की तेरा भला हो दो अब जिसकी दासियों के पास तू थी क्या वह बोरस हमारा कुटुम भी नहीं है वह तो आज रात को खलिहान में जौफटकेगा तीन तू स्नान कर तेल लगा और अच्छे वस्त्र पहिंकर खलिहान को जा परन्तु जब तक वह पुरुष खापी न चुके तब तक अपने को उस पर प्रगटना करना चार और जब वह लेट जाए तब तू उसके लेटने के स्थान को देख लेना फिर भीतर जाकर उसके पाउव उभार के लेट जाना तब वही तुझे बताएगा की तुझे क्या करना चाहिए पांच उसने उससे कहा जो कुछ तू कहती है वह सब मैं करूंगी चेह तब वह खलेहान को गई और अपनी सास की आग्या के अनुसार ही किया साथ जब बोरस खापी चुका और उसका मन आनंदित हुआ तब जाकर अनाज के धेर के एक सिरे पर लेट गया तब वह चुपचाप गई और उसके पाउव उभार के लेट गई आठ आधी रात को वह पुरुष चौंक पढ़ा और आगे की और जुकर क्या पाया कि उसके पाउवों के पास कोई स्त्री लेटी है नौ उसने पूचा तू कौन है तब वह बोली मैं तो तेरी दासी रूत हूँ तू अपनी दासी को अपनी चद्दर ओड़ा दे क्योंकि तू हमारी भूमी छुड़ाने वाला कुटुम्भी है दस उसने कहा हे बेटी यहोवा की ओर से तुझ पर आशीश हो क्योंकि तूने अपनी पिछली पीती पहली से अधिक दिखाए क्योंकि तू क्या धनी क्या कंगाल किसी जवान के पीछे नहीं लगी ग्यारह इसलिए अब हे मेरी बेटी मतदर जो कुछ तू कहेगी मैं तुझ से करूंगा क्योंकि मेरे नगर के सब लोग जानते हैं कि तू भली स्थ्री है बारा और सच तो है कि मैं छुडाने वाला कुटुम भी हूँ तो भी एक और है जिसे मुझ से पहले ही छुडाने का अधिकार है तेरा अतह रात भर थहरी रह और सबेरे यदी वह तेरे लिए छुडाने वाले का काम करना चाहे तो अच्छा वही ऐसा करे परंतु यदी वह तेरे लिए छुडाने वाले का काम करना न चाहे तो यहोवा के जीवन की शपत में ही वह काम करूंगा भोर तक लेटी रह 14 तब वह उसके पावों के पास भोर तक लेटी रही और इससे पहले की कोई दूसरे को पहचान सके वह थी तब बोर्ज ने कहा कोई जानने ना पाए की खलिहान में कोई स्त्री आई थी 15 तब बोर्ज ने कहा जो चद्दर तू ओड़े है उसे फैला कर पकड़ ले और जब उसने उसे पकड़ा तब उसने छह नपूए जो नापकर उसको उठा दिया फिर वह नगर में चली गई 16 जब रूत अपनी सास के पास आई तब उसने पूछा हे बेटी क्या हुआ तब जो कुछ उस पुरुष ने उससे किया था वह सब उसने उसे कह सुनाया 17 फिर उसने कहा यह चह नपूए जो उसने यह कह कर मुझे दिया कि अपनी सास के पास छूचे हाथ मत जा 18 उसने कहा हे मेरी बेटी जब तक तू न जाने की इस बात का कैसा फल निकलेगा तब तक चुप चाप बैठी रह क्योंकि आज उस पुरुष को यह काम बिना निप्टाए चेहना पड़ेगा अध्याई 4 रूत और बोहर्स का विवाह एक तब बोहर्स फाटक के पास जाकर बैठ गया और जिस छुड़ाने वाले कुटुम्बी की चर्चा बोहर्स ने की थी वह भी आ गया तब बोहर्स ने कहा हे मित्र इधर आकर यहीं बैठ जा तो वह उधर जाकर बैठ गया दो तब उसने नगर के दस विद्ध लोगों को बुला कर कहा यहीं बैठ जाओ वे भी बैठ गए तीन तब वह उस छुड़ाने वाले कुटुम्बी से कहने लगा नाउमी जो मौब देश से लौट आई है वह हमारे भाय एली मेले की एक तुकड़ा भूमी बेचना चाहती है चार इसलिए मैंने सोचा कि यह बात तुझ को जता कर कहूंगा कि तू उसको इन बैठे हुओं के सामने और मेरे लोगों के इन वृध लोगों के सामने मोल ले यदि तू उसको चुड़ाना चाहे तो चुड़ा और यदि तू चुड़ाना न चाहे तो मुझे ऐसा ही बता दे कि मैं समझ लून क्योंकि तुझे चोड़ उसके चुड़ाने का अधिकार और किसी को नहीं है और तेरे बाद मैं हूँ उसने कहा मैं उसे चुडाऊंगा पांच फिर बोर्ज ने कहा जब तू उस भूमी को नाउमी के हाथ से मोल ले तब तुझे उसे रूत मुआबिन के हाथ से भी जो मरे हुए की स्त्री है इस विचार से मोल लेना पड़ेगा की मरे हुए का नाम उसके भाग में स्थिर कर दे छे उस चुडाने वाले कुटुम्बी ने कहा मैं उसको चुडा नहीं सकता ऐसा ना हो की मेरा निज भाग बिगर जाए इसलिए मेरा चुडाने का अधिकार तू ले ले क्योंकि मैं उसे चुडा नहीं सकता साथ पुराने समय में इस्राइल में छुड़ाने और बदलने के विश्य में सब पक्का करने के लिए यह प्रता थी कि मनुष्य एपनी जूती उतार के दूसरे को देता था इस्राइल में प्रमानित करना इसी रीती से होता था आर्टिस लिए उस छुड़ाने वाले कुटुम्बी ने बोवस से यह कह कर तू उसे मोल ले अपनी जूती उतारी नौत अब बोवस ने व्रिध लोगों और सब लोगों से कहा तुम आज इस बात के साक्षी हो की जो कुछ हली मिलेक का और जो कुछ किलियोन और महलोन का था वह सब मैं नावमी के हाथ से मोल लेता हूं दस फिर महलोन की स्ट्री रूत मुआबिन को भी मैं अपनी पत्नी करने के लिए इस विचार से मोल लेता हूं कि मरे हुए का नाम उसके निजभाग पर स्थिर करून कहीं ऐसा नहों कि मरे हुए का नाम उसके भाईयों में से और उसके स्थान के फाटक से मिग जाए तुम लोग आज साक्षी ठहरे हो ग्यारह तब फाटक के पास जितने लोग थे उन्होंने और व्रिध लोगों ने कहा हम साक्षी है यह जो स्थ्री तेरे घर में आती है उसको यहोवा इस्राइल के घराने की दो उप जाने वाली राहिल और लिया के समान करे और तू एप्राता में वीर्ता करे और बैतलहम में तेरा बड़ा नाम हो बारह और जो संतान यहोवा इस जवान स्थ्री के द्वारा तुझे दे उसके कारण तेरा घराना पैरेस का सा हो जाए जो तामार से यहुदा के द्वारा उत्पन हुआ उद्धरन चेन्ह बोल्स और उसके वन्शज तेरा तब बोल्स ने रूट से विवाह कर लिया और वह उसकी पत्नी हो गई और जब वह उसके पास दया तब यहोवा की दया से उसको गर्भ रहा और उसके एक बेटा उत्पन हुआ चौदा तब स्त्रियों ने नाउमी से कहा यहोवा धन्य है जिसने तुझे आज छुडाने वाले कुटुमबी के बिना नहीं छोड़ा इसराइल में इसका बड़ा नाम हो पंद्रह और यह तेरे जी में जी ले आने वाला और तेरा बुडा पे में पालने वाला हो क्योंकि तेरी बहु जो तुझ से प्रेम रखती और साथ बेटों से भी तेरे लिए श्रेष्ट है उसी का यह बेटा है सोला फिर नाउमी उस बच्चे को अपनी गोद में रखकर उसकी धाय का काम करने लगी सत्रा और उसकी पर्लोसिनों ने यह कहकर नाउमी के एक बेटा उत्पन हुआ है लड़के का नाम उबेद रखा यिशे का पिता और दावद का दादा वही हुआ 18 पेरेस की वन्शावली यह है अर्थात पेरेस से हैसरोन 19 और हैसरोन से राम और राम से अम्मीनादाब 20 और अम्मीनादाब से नाशोन और नाशोन से सल्मोन 21 और सल्मोन से बोर्ज और बोर्ज से ओबेद 22 और ओबेद से हिशे और हिशे से दावबुत पन हुआ